सो इस दी अम्पायर हेद्स इस दे कॉल एन हेद्स इटेस कप्तान ने टॉस जी के बूलिंग का फ़ाव प्लेगा समय है तो फिर बैटिंग टीम को लगाने होंगे बड़े शॉट पिछ में थोड़ी सी मदद मौजूद है और गेंदबास के हाथ में रिवर स्विंग का जादू है बड़िया गेंदबासी इससे बहतर शॉट क्रिकेट में आपको दिखेगा नहीं खूब सूरत स्ट्रेट ड्राइफ बड़िया गेंद खास है ये गेंदबास रिवर स्विंग कराने में सही जज्जमेंट का सही नतीजा बड़िया कैच एक और सफलता हल्की सी तीखता और नहीं खुला इदको साधारन बल्लेबासी गेंद थोड़ी सी गुरानी है और रिवर स्विंग में ये महारती है अच्छी गेंद को स्विंग ओवर की छटी गेंद लेकिन बटोरा है चौका ये पहचाना जाता है ये गेंदबास इस बार राउंड दस टंप्पिछ में थोड़ी सी मदद मौजूद है और गेंदबा बाहरी खिनारा मिलेगा फिर भी चौका बॉल गेंदबास की पिछ में थोड़ी सी मदद मौझूद है और गेंदबास के हाथ में रिवर्स विंग का जब्दू है इस गॉन फुरक्षित हाथ है इस फील्डर के तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप अच्छी रिवर्स विंग मिली इस गेंद पर मैदान पर नए है जनाब ये आन करना चाहते हैं बल्लेबास को नई लाइन से अच्छी रिवर्स विंग मिली इस गेंद पर बल्लेबास सूपर पूल ये शॉट ऐसा वसूल छे रण गेंद बास के छक्के छुड़ा दिये छक्का जड़ दिया अब इस कैरेट खरा सोना है बड़िया ड्राइव लेकिन फील्डर मौजूद कोई रण नहीं खास है ये गेंद बास रिवर्स स्विंग कराने में महिर है ये गेंद बास पिक्चर परफेक्ट शॉट गेंद थोड़ी सी गुरानी है और रिवर्स स्विंग में ये महारत ही है अच्छी गेंद को स्विंग करवाया बूम और ये गई चार के पार अली कॉंस्टेंट यहां साइड बदली गेंद बास में अच्छी रिवर्स स्विंग में ये गेंद पर इस बॉल को रोपना मुश्किली नहीं ना मुम्किन है मेरे दोस्ट इस समझ बूच के छुबा कर डाली ये स्लोर गेंद अनिस्ली मैंने भी ऐसे बहुत बार चपमा कहा है अंडर्स्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गति जबर्दस कोशिश पूरा प्रयास फिल्कुल साधारन बल्ले है साइड बदली है लेकिन क्या भागे बदले का गेंद बास का अब यहां तो भागने की भी जरूरत नहीं लेकिन फील्डर वहां मौजूद थे रन की गुंजाइश नहीं रिस पोजिशन में बदलाव बाक अफ़ गेंद डाली गुगली गेंद रिस बार बड़े शॉट का प्रयास पिक्चर परफेक्ट शॉट गेंद थोड़ी सी बुरानी है और रिवर स्विंग में ये महारत ही है अची गेंद को स्विंग करवाया स्माश्ट कमाल का शॉट और क्या थी खूब सूदत ये डाइमेंग तो वो तूफान से पहले की शांती ही थी छे लगाया बल्ले बाजने स्लाम इस गेंद को तारे में कर दिया है तब्दील ग्राविटेशनल फोर्स मिल गया है छे छे का पहाड़ा पढ़ रहा है बल्ले एक्शन में आम स्वीड में कोई बदलाव नहीं लेकिन गेंद आई है थोड़ा सा धी में यह कैच पकड़ा है या मैच पकड़ा है समझ बूच के छुबा कर डाली एस एक दम जड़ में थी यह यॉरकर बल्ले बाज को अता पता नहीं था केंद का इस पर अब उमीद है कि यह टीम की उमीदों पे खरा उतरेगा इसे कहते हैं बड़िया फील्डिंग बल्ले बाज एक एक रन के लिए इस बार बड़े शॉट का फ्यास स्माइक अवा में गेंद को भेजा है बहुत दूर भेजा है यह देकर जाएगी आधा दरदन रन यह शॉट अगर मैंने लगाया होता तो मैं बहुत ही गौर्वानवित होता स्माइश पिक्चर पर्फेक्ट शॉट इस मौके को चौके में किया तब्दील और गोगिया स्माइश इस बाल को रुपना मुश्किली नहीं ना मुम्किन है मेरे दोस्त प्यूटिफुली स्ट्रक जबर्दस शॉट डाउन दा ग्राउंड देखर जाएगा चौका तर्शकों को भी एहसास हो गया है कि शायद चौकों की हैट्रिक देखने को मिलेगी बहुत आशा के साथ गेंद थमाई थी गेंदबाज को गेंद प्लान को नहीं किया है फॉलो निराश है कप्तान गेंदबाजों के खिलाफ खेल नहीं रहे अब तो खिलवाण कर रहे हैं ये दो बल्लेबाज टॉप क्लास ओवर की चटी गेंद लेकिन बटो रहा है चौका जहाँ आए ऑखगर की छिलाएजी आए ख Beyond काच्छू आए सबस्टित खिलाएड वच्छुटर प्रफेक् स्सौन पउड़एफ स्टीख और आएड अभики कर दीजिए इस मैदान को क्योंकि गेंद गई एक बार फिर हवा में छे रन शोकिंग इंपक्ट रॉकिंग आउटकम छे रन मिलेंगे यहां पर अपने शॉट से निराश जरूर है क्योंकि पकड़ा गया है कैच फील्डिंग यूनिट की मदद के चलते मिली एक बड़ी सफलता स्लैम महीन सीती दरार उसमें से बटोली है पूरे चाप फ्री हिट का समय है लेकिन क्या समय बदलेगा बल्ले बास का राखिंग शॉट यहां तो क्राउड में भी हेलमेट बटवाने पड़ेंगे एक और गेंद गई है स्टैंस में इस छप्के की गूंज बहुत देर तक सुनाई देगी गेंद बास को आखरी गेंद छेरा अद्बुद अंदाज में खेला ये शॉट हवाई यात्रा पे भेजा गेंद को आउट कॉट क्या कर रहे हैं यह क्या सोच रहे हैं यह कैचिंग प्रैक्टिस है क्या इस मौके को चौके में किया तब्दील ओर गोगिया समाप ओर की समापती नाव जिदारी बिजली की तरह कौंधे इनके पैर और जड़ दिया है एक और चौका अभी भी हैं खामोश फिलर कर रहे थे इंतजार गेंद गई उनकी जोली में बल्ले बास गया पैविलियन के तरफ तौफे में यह चौका नहीं संदेश है स्टंपिंग की एक जोरदार अपील कीपर आश्वस्त हैं यह क्या उट करार दिये जा सकते हैं घर तीसरे अंपायर से मांगी गई है मदल बल्ले बास ने गेंद को किया मेंज कीपर मुस्तैद उनको भेजा बाहर जैये अब देखना यह है कि क्या साथ में थोड़ी स्फिंग भी कर सकते हैं पाउंड्री से थोड़ा पहले ही पड़ा टपा मिलेगा चौका अब यहां तो भगने की भी जरूरत नहीं क्या चौको की तिकड़ी लगा पाएंगे बल्ले बास अंत में मिली एक आसान सी जीत लेकिन सेलिब्रेशन आपको बता रही है कि इस जीत का महत वो पहचानती है यह टीप बल्ले के साथ गेंद के साथ कम्प्लीट आल राउंड परफॉर्मेंस मैन अदर मैच